तो चलिए बहुत बहुत स्वागत है मेरे जितने भी एयरफोर्स के बच्चे हैं और फाइनली वैकेंसीज क्लियर हो गई पूरी तरह से आपके दिमाग में। जैसे आपको पता था, मैंने पहले भी एक्सप्लेन किया था कि 4500 से लेकर 4600 के बीच आपकी मेल की वैकेंसी होगी एक्स प्लस वाई की और एग्जैक्टली ये 4556 वैकेंसी इसमें देखने को मिली आपको टोटल, जहां 2760 वैकेंसी आपको देखने को मिली जो है वो एक्स में, और वाई की बात करें तो 1796 वैकेंसीज हमें देखने को मिली। और दोनों अगर हम जोड़ लेते हैं, क्लब करते हैं, तो पैंतालीस सौ छप्पन टोटल वैकेंसी हमारी मेल कैटेगरी में रही, जिसको ऑलरेडी मैंने वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर दिया था। और फीमेल की बात कर लें तो फीमेल की वैकेंसीज को भी क्लियर कर दिया था मैंने, 300 वैकेंसीज की बात की थी। इस बार भी आपके 300 ही वैकेंसी देखने को मिलेंगी, जिसमें 60 आपने एक्स में देखा और वाई में 240 देखा। तो टोटल 300 वैकेंसीज हमारी गर्ल्स एस्पिरेंट के लिए। इसके बाद जो सबसे बड़ा प्रश्न था वो यही था कि सर जो 510 की वेटिंग है एक्स में, वही जब वाई ग्रुप की बात करें जो इक्कीस सौ चौवन वैकेंसी थी, उसमें अगर हम मेन की बात कर लें तो 1700 जो है छियानवे बच्चे जो है मेन में आए हैं और तीन सौ उनसठ बच्चे ऐसे हैं जो स्टैंड बाई में हैं, जिनके भी सर पे चिंताएं चल ही रही हैं लगातार। एक्स में 510 स्टैंड बाई में है, वाई में 359 स्टैंड बाई में है और पहले हमने देखा कि गर्ल्स में भी जो है 24 एक्स में है और 40 गर्ल्स हमें देखने को मिली हैं वाई कैटेगरी में, जो कि स्टैंड बाई में रखी गई हैं। उसके साथ आपने देखा कि इंटीमेशन वेटिंग लिस्ट भी आई हुई है पहले और उसके लिए भी आश्वस्त किया गया, 90 कैंडिडेट्स का नेम उसमें मेंशन किया गया। मैं ओवरऑल समझाना क्या चाह रहा हूँ कि देखो बच्चा, स्टैंड बाई को अपॉर्चुनिटी जरूर मिलने वाली है। मैंने पहले भी क्लियर किया था आपको कि बच्चे नेवी ज्वाइनिंग पे भी गए हैं, बच्चे S S C G D joining पे भी गए हैं, बच्चे जो है S S C G D joining के लिए भी गए हैं और बहुत सारे बच्चे अपने करियर में अलग मूवमेंट पे भी निकल गए हैं। एग्जैक्टली तो स्कोप है, बहुत ज़्यादा तो नहीं कह सकता हूँ, बट हाँ एक हद तक स्कोप है और इसकी डिटेलिंग पे हम लोग बात करेंगे। बट उससे पहले आपके लिए ज़रूरी है कि जो बच्चे हमारे क्लियर हो गए, इसमें बैग पैक कर रहे हैं और सबके लिए कहा गया है, चाहे वो स्टैंड बाई का भी कैंडिडेट हो, उसको कहा गया है कि तेईस दिसंबर को क्लैरिटी आ जाएगी, आप भी बैग पैक के तैयार रहिए। इस चीज़ को नोटिफिकेशन में डिफाइन किया गया है, तो आप बिल्कुल आप सब बैग पैक करके तैयार रहिए, सबके लिए खुशखबरी आने वाली है और सबको ज्वाइनिंग का मौका मिलेगा। और बिल्कुल ताम्बरम जो है चेन्नई मेरे बच्चे जाएंगे वाई ग्रुप के ट्रेनिंग के लिए और एक्स के लिए बेलगामी कर्नाटका। तो मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। साथ ही साथ जिन बच्चों का E-Call Letter है उसको डाउनलोड ना होने के कई लोगों के इशूज़ आ रहे हैं, तो क्या क्या करना है जिससे वो डाउनलोड हो जाए, क्या आपको सबमिशन करना है डेटाबेस का, वो सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में इस वीडियो में देखने को मिलेगी। तो बिल्कुल ध्यान से गहराई से इस चीज़ को देखें और ये हर बच्चे को देखना चाहिए जो मुझे लगता है कि आगे इच्छा रखते हैं इंडियन एयरफोर्स का हिस्सा बनने को, उनके लिए वीडियो बहुत कमाल का है। तो देखिए सबको मौका मिलेगा, इतना आश्वस्त किया हूँ। बैग पैक करिए, तैयारी शुरू करिए और बिल्कुल हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। शुरू करते हैं वीडियो।
सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Major Kalshi Classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। एयरफोर्स की इनरोलमेंट लिस्ट जब से आई है और E-Call Letter डाउनलोड होना जब से शुरू हुआ है, तब से बहुत सारे बच्चों के कॉल और मैसेज आ रहे हैं कि उनका कॉल लेटर डाउनलोड नहीं हो रहा है, उनके पास मेल पे कोई इंस्ट्रक्शंस नहीं आई है डाउनलोड होने की, और अगर इंस्ट्रक्शंस आई भी है तो आगे प्रोसेस उन्हें नहीं पता है कि कैसे कॉल लेटर डाउनलोड करना है। बहुत सारे बच्चे का समथिंग वेंट रॉन्ग वाला इशू आ रहा है। तो इस वीडियो में हम पूरी डिटेल में बात करेंगे कि आप कॉल लेटर कैसे डाउनलोड हो सकता है, ठीक है। और मैं आपको एक एक स्टेप बताऊंगा जिससे आप अपना कॉल लेटर आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक भी दे दी जा रही है, इसमें आप क्लिक करके डायरेक्ट कॉल लेटर डाउनलोड करने के ऑप्शन पर पहुँच सकते हैं और वहाँ से अपना कॉल लेटर डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और एयरफोर्स की तैयारी के लिए आप जुड़े रहिए Major Kalshi Classes के ऑफलाइन ऑनलाइन क्लासेस से, जिससे जुड़ने के लिए आप कॉल कर सकते हैं हमारी helpline number nine six nine six double three double zero double three पर। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और डिटेल में आपको मैं एक एक चीज़ बताता हूँ। देखिए, इनरोलमेंट लिस्ट के बाद जो E-Call Letter आती है वो एक्चुअली देखा जाए तो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। हाँ, हालांकि इंपॉर्टेंस है इसका, बट बच्चे इतना ज़्यादा इससे डर रहे हैं तो मैं बता दूं आपका इतना ज़्यादा इसका इंपॉर्टेंट नहीं है। जिस बच्चे का भी, मैं श्योर कर देता हूं, जिस बच्चे का भी इनरोलमेंट लिस्ट में मेन में नाम है और अगर वो किसी भी इशू की वजह से call letter download नहीं कर पा रहा है तो वो सिंपल अपना इनरोलमेंट लिस्ट डाउनलोड कर ले, ठीक है, जिस पेज में उसका रोल नंबर है और फर्स्ट पेज ये डाउनलोड कर ले, विथ एडमिट कार्ड अपना सारा सब कुछ लेके वो एटीएस बेलगावी चला जाए, उसकी रिपोर्टिंग हो जाएगी। ये हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी दे रहा हूँ। तो अगर आपका E-Call Letter download नहीं हो रहा है तो घबराइए मत, इनरोलमेंट लिस्ट में अगर आपका मेन में नाम है तो इनरोलमेंट लिस्ट डाउनलोड करिए, प्रिंट कराइए और एटीएस बेलगावी रिपोर्ट कर जाइए, ठीक है, आपको ट्रेनिंग पर भेज दिया जाएगा। तो चलिए खैर इस वीडियो में हम इनरोलमेंट लिस्ट की बात करते हैं। सबसे पहले आपको देखना है कि आपको अपना लॉगिन आईडी करना है, यूज़र नेम और password. User name password login करने के बाद आपको अपना कैप्चा कोड फिल करना है और कैप्चा कोड फिल करने के बाद आपको नीचे लॉगिन कर देनी है। तो आप अपना ईमेल आईडी पासवर्ड फिल करेंगे, कैप्चा कोड फिल करेंगे, इसके बाद आपको कैप्चा कोड फिल करके आगे बढ़ जाना है। फिर आपको लॉगिन करने के साथ ही पहुंच जाएंगे आप अगले पेज पे, जहां पे आ, आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस दी रहेगी। आप इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस को पढ़ लीजिए। और यहाँ आप देखिएगा राइट साइड में ये आ, एक ड्रॉप बॉक्स दिख रहा है आपको, ये जहाँ मैं आप ये कर्सर रखा हूँ, जहाँ पे मार्क दिख रहा है आपको, यहाँ पे एक ड्रॉप बॉक्स है। इस पर जो आप क्लिक करेंगे तो यहीं पे आपके लिए कौन से इंस्ट्रक्शंस के ड्रॉप बॉक्स खुल जाएंगे, यानी कि आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दी जा रही है फिल करने के लिए। बहुत सारे बच्चे यहीं पे आके फंस जाते हैं कि उनको पता नहीं था अब करें क्या। तो ये ड्रॉप बॉक्स पे आपको क्लिक करना और यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे आपको इंस्ट्रक्शंस खुल गए, जिसमें आपको personal detail, residential, family, education वगैरह वगैरह करके लगभग पाँच छः तरीके के डिटेल मांगे गए हैं। आपको इन सारे डिटेल को फिल करना है। जरूरी तो खैर ऊपर के तीन है, personal detail, residential, family detail. अगर आप रेस्ट नहीं भी फिल करते हैं तो इशू नहीं होगा, बट मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि आप सारे डिटेल को फिल करिए और ध्यान से अच्छे से फिल करिए, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में आगे एक एक डिटेल को फिल करते हैं और कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। पर्सनल डिटेल, पर्सनल डिटेल में सबसे पहले जब हम आगे बढ़ेंगे तो आ, एक एक डिटेल फिल करेंगे और सब कुछ फिल करने के बाद ही नीचे E-Call Letter download करने का ऑप्शन आएगा। अगर ये नहीं करते तो E-Call Letter download का ऑप्शन कभी नहीं आएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले बेसिक डिटेल में आपको कैंडिडेट का नाम देना है, यानी कि अपना नाम देना है, फिर अपने रिलेटिव्स का नाम देना है, जो जैसे कि जो भी आपका एप्लीकेशन फॉर्म में डिटेल था आप ये देते आए, कोई डाउट की बात नहीं है। अपना नाम है, फादर नेम है, आ, फिर आपका मदर नेम हो गया, रोल नंबर हो गया जो आपका इनरोलमेंट लिस्ट में था, और कोई रोल नंबर मत दे दीजिएगा, इनरोलमेंट लिस्ट वाला ही रोल नंबर दीजिएगा, ठीक है। आ, इसके बाद आपका ईमेल एड्रेस हो गया, जेंडर देना है आपका, आ, फिर आपको मोबाइल नंबर देना है, फिर डेट ऑफ बर्थ देना है। तो ये सब कुछ डिटेल है जो आपको यहाँ पे फिल करनी है। इसके बाद फिर आपको अपना बर्थ प्लेस विलेज देना है, कौन सा बर्थ स्टेट कौन सा है, ठीक है। फिर आपको फिल करना है कि आपने किस डिस्ट्रिक्ट में आपका बर्थ हुआ है, आपका रिलीजन क्या है। देखिए यहाँ पे जितने रेड स्टार मार्क है ना, ये सारे कंपलसरी है फिल करना, ठीक है। तो रेड स्टार मार्क वाले सारे फिल करिएगा, जो रेड, रेड स्टार मार्क नहीं है उसे आप ऑप्शन समझ के छोड़ भी देंगे तो कोई गलती नहीं, ठीक है। फिर आपको रीजन ग्राउंड देना है कि आप इंडियन है बाई बर्थ, फिर आपको आइडेंटिफिकेशन मार्क देना है जो हर किसी के पास होता ही है, मदर टंग देना है। फिर ये सब करते हुए आप आगे बढ़ेंगे। इसके बाद आपसे पूछा गया कि आप हिंदी में आपकी प्रोफिशिएंसी कैसी है, अच्छी है तो एक्सीलेंट डालिए। फिर आप पूछा गया इंग्लिश में कैसी है, वो कैसी है, वो भी बताइए, पुअर है तो पुअर, गुड है तो गुड, इंग्लिश एक्सीलेंट है तो एक्सीलेंट लिखिए। बट मैं सजेस्ट करूंगा कि आपकी प्रोफिशिएंसी इंग्लिश हिंदी दोनों में अच्छी होगी, क्योंकि आप एक एयरमैन बनने जा रहे हैं तो आपको इंग्लिश कम्युनिकेशन अच्छी होनी चाहिए। इसके बाद आपको देना है आप इंग्लिश के, इंग्लिश हिंदी के अलावा और कौन सा लैंग्वेज जानते हैं, तो आपको वो लैंग्वेज देना है। फिर आपका एक्स्ट्रा करिकुलर या हॉबी देना है, अगर दोनों है तो आप दोनों दीजिए, नहीं है तो मत दीजिए। फिर आप पूछा गया है कि आपके पास कोई स्पेशल टैलेंट है, अगर है तो आप वो भी मेंशन करिए, नहीं है तो नहीं मेंशन कर सकते हैं आप, ठीक है। देखिए आप स्टार मार्क नहीं है तो आप नहीं भी मेंशन कर सकते हैं, but hobby activities star mark है तो आप उसको ज़रूर मेंशन करिए और कोशिश करिए कि दो बताइए, ठीक है। इसके बाद आप आगे बढ़ेंगे तो पूछा गया आपसे बैंक डिटेल मांगा गया है, आपका पैन नंबर क्या है, बैंक अकाउंट नंबर क्या है, बैंक नेम क्या है, एड्रेस क्या है, I F S C code, M I C R code, ये बहुत बच्चों को नहीं पता होता है। या तो, या तो आप इसे नेट पे निकाल लीजिए अपना बैंक एड्रेस डाल के, स्टेट मतलब जहाँ भी आपका एड्रेस है बैंक का, या फिर आपके जो चेकबुक आता है उस पर या पासबुक, वहाँ भी ये दोनों चीज़ रहती है। अगर पासबुक से आपको मिलना चाहे तो आप पासबुक से ज़रूर ले लीजिए, ठीक है। फिर ये सारी डिटेल देना है। फिर पूछा गया कि आपके पास चेकबुक है या नहीं, आपके पास एटीएम डेबिट कार्ड है या नहीं, आपके पास कैंसिल चेकबुक है या नहीं। तो अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, पासबुक नहीं है तो कोई बात नहीं, और अगर है तो येस करिए, नहीं है तो नहीं है। अगर कैंसिल चेक है तो कैंसिल चेक का नंबर डालिए, नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है। ये सारी डिटेल सही सही फिल करिएगा और फिल करने के बाद फिर बढ़ जाएंगे हम आगे। जब आप आगे बढ़ेंगे तो आगे पूछा गया कि आप डेट ऑफ एग्जाम क्या था, इसको डेट ऑफ एग्जाम डालिए, फिर सेव करिए, ठीक है। सेव करने के बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे और सेव करने के बाद आगे बढ़ जाएंगे हम परमानेंट एड्रेस वाले सेक्शन पे, यानी कि अब कम्युनिकेशन डिटेल फिल हो चुका है, अब एड्रेस डिटेल पे आएंगे। यहाँ पे आपके हाउस नंबर मांगा गया है। हाउस नंबर देखिए बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं क्या डालें, अगर नहीं है भाई तो सिंपल एन ए डाल दो, ठीक है, घबराने की कोई बात नहीं है। लोकेलिटी स्ट्रीट डालिए, तहसील कौन सा है वो डालिए, उसके बाद विलेज या टाउन कौन सा रहते हैं जहाँ वो डालिए, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन कौन सा है, पोस्ट ऑफिस के, तो एक एक डिटेल आपको पता होगी ऑलरेडी, नहीं पता है तो गार्जियन से पूछ लीजिए और एक एक डिटेल सही फिल करिए, गलती कुछ मत करिएगा वरना आपको खामियाजा बहुत भुगतना पड़ जाएगा, ठीक है। इसका नियरेस्ट पुलिस स्टेशन डालिए, पोस्ट ऑफिस आपका कौन सा है वो लगा दीजिए, फिर आपका स्टेट किस स्टेट में आपका घर है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है और पिन कोड कौन सा है, ठीक है, ये सब डिटेल डालिए। उसके बाद फिर पूछा गया आपसे कि नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा है, ये बड़ी ध्यान रखने वाली बात है कि आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन कौन सा है और घर से उस रेलवे स्टेशन का डिस्टेंस कितना है किलोमीटर में बताना है, ठीक है, किलोमीटर में बताना है। तो ये डिटेल डालिए। पूछा गया कि आपका आधार नंबर, कार्ड नंबर क्या है, ये उनके लिए है, ऑप्शनल है, जो जम्मू कश्मीर, आसाम या मेघालय से रहते हैं उनके लिए ऑप्शन है, अदरवाइज रेस्ट सभी स्टेट वाले ये ज़रूर फिल करेंगे, ठीक है। ये फिल करने के बाद जब आप परमानेंट एड्रेस फिल कर लेंगे तो आगे बढ़ेंगे। आगे आपसे पूछा गया है प्रेजेंट एड्रेस, ठीक है, परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस। यहाँ पे बहुत कैंडिडेट होते हैं क्या कि उनका परमानेंट एड्रेस कहीं और का होता है और प्रेजेंट एड्रेस कहीं और का ही होता है। पूछा गया हमसे प्रेजेंट एड्रेस, अगर परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस दोनों सेम है, यानी आप एक ही जगह रह रहे हैं, तो टिक कर दीजिए, सिंपल, आपका सारा डिटेल ऑटो फिल हो जाएगा। अगर नहीं है तो टिक मत करिए, एक एक डिटेल फिर आप भरिए जहाँ पे आप प्रेजेंट एड्रेस रह रहे हैं। फिर आपसे लास्ट में पूछा गया ड्यूरेशन ऑफ स्टे, ठीक है, आप यानी कि आप उस जगह पे कितने ड्यूरेशन से रह रहे हैं, कितने साल से रह रहे हैं, ठीक है, कितने महीने से रह रहे हैं, ये आपको वहाँ पे बताना है, ठीक है। फिर ये दोनों एड्रेस बॉक्स फिल करने के बाद हम चलेंगे आगे। आगे चलने के बाद फिर आपसे प्रीवियस एड्रेस पूछा गया, ऑप्शन आप नहीं भरते हैं तो कोई बात नहीं, अपना टाइम वेस्ट मत करिए। फिर बढ़िया आगे फिर पूछा गया आपसे विटनेस डिटेल, यानी कि आपको अपना कुछ विटनेस बताना है। आप अपने विलेज का हेडमैन, मुखिया, सरपंच जो भी है उसका नाम बताइए। और फिर पूछा गया कि आपका अगर आप आ, आ, कल को बाय द मतलब क्या कहें, गलती से भी अगर आप एक्सपायर कर जाते हैं तो आप अपना वंशज आगे किसे बनाना चाहेंगे, ठीक है, नॉमिनी मतलब एक तरह का आप किसे बनाना चाहेंगे, तो आपको उनका भी नाम देना है, ठीक है। यहाँ पे दो चीज़ ध्यान रखिए विटनेस डिटेल में कि आपका विलेज का हेडमैन, मुखिया, सरपंच और आपको अपने प्रॉपर्टीज़ का नॉमिनी, ये दो चीज़ बताना है। तो ये दो चीज़ ध्यान से भरिएगा, गलती मत कर दीजिएगा इसमें, खासकर मुखिया सरपंच वाले हैं, ठीक है, कि आपका कम्युनिकेशन डिटेल का ये मेजर चीज़ है, ठीक है। इसको फिल करने के बाद फिर हम बढ़ेंगे आगे, जहाँ से पूछा गया है पर्सनल वर्ल्ड डिटेल, ठीक है। इसमें भी अब मैं आपको बताता हूँ क्या क्या करना। देखिए अभी तक जो मैंने डिटेल बताई है आपको, आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। मैंने एक एक डिटेल आपको आराम से सही सही बताया है, तो वीडियो देख के पूरा डिटेल भरिएगा, कोई भी गलती मत कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं और फिर जानते हैं पर्सनल वन डिटेल में पूछा क्या गया है। आप यहाँ पे देख सकते हैं लिखा गया personal one detail, respectable person from your home who can vouch for your character, यानी आपके कैरेक्टर का गवाह, आप किस कैरेक्टर के हैं, ठीक है। इसका आप यहाँ देख सकते हैं पर्सनल वन डिटेल देना है, यानी आपको आपकी कैरेक्टर का गवाही देने वाला कोई एक बंदा होना चाहिए आपके घर से, ठीक है। तो यहाँ पे आपको उनका नाम देना है, फिर हाउस नंबर जो भी आपका विलेज, कॉलोनी एरिया कौन सा है, टाउन कौन सा है, पोस्ट ऑफिस कौन सा है, ये सारे स्टार मार्क है, तो ये आपको ध्यान से फिल करना है, कोई भी गलती मत करिएगा। इसके बाद जब आप आगे बढ़ेंगे, ये फिल करने के बाद जब आप इस पर्सनल वन डिटेल को आगे बढ़ जाएंगे, एक एक चीज़ फिल करते हुए पर्सनल टू डिटेल पूछा गया है। यहाँ पे पूछा गया है कि दूसरा आदमी कौन है जिसका आप दे सकते हैं जो आपके लिए विटनेस बन सके आपके कैरेक्टर का। तो यहाँ पे अभी आपको एक एक चीज़ डिटेल देनी है, name, house number, village, colony area, town, post office, तहसील करके आप आगे बढ़ेंगे। फिर आपको यहाँ पे तीस एक आती है विटनेस डिटेल, ये मत भरिए, कोई दिक्कत नहीं है, ये स्टार मार्क में नहीं है, भरना चाहें तो भर दीजिए। ये आपका दो पर्सन का नाम एड्रेस देना है जो आपके घर से नहीं आते हों, जो आपके कैरेक्टर का गवाही दे सकें। फिर आपको यहाँ पे फैमिली डिटेल देनी है, फैमिली डिटेल में आपको अपने गार्जियन का डिटेल देना है, ठीक है, यानी कि फादर का नेम, उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है, उनकी प्लेस ऑफ बर्थ क्या थी, उनका नेशनैलिटी क्या है, उनका सिटीजनशिप कौन से ग्राउंड के अकॉर्डिंग है, फिर आ, उनका ऑक्यूपेशन क्या है, आपको ये देनी है अपनी फादर की डिटेल, ठीक है। इस तरह फिर आपको अपने फादर का एजुकेशन क्वालिफिकेशन, उनका मेडिकल स्टेटस क्या है, क्या उनको कोई मेजर इलनेस है या नहीं, ये सब स्टार मार्क है, तो ये सब आपको ज़रूर फिल करना है, ठीक है। इसके बाद फिर नीचे आपसे देखिए पूछा गया है मदर नेम, ठीक है, ये सब डिटेल आपको पेरेंट मतलब फादर मदर दोनों के देनी है, तो कोई गलती मत करिएगा। अगर आपको नहीं भी पता है तो एक बार पापा मम्मी के साथ बैठ जाइए, उनसे पूछ लीजिए, क्योंकि बहुत से बच्चे होते हैं जिनको एज वगैरह का नहीं पता होता है, या बहुत से बच्चों को आ, पापा मम्मी इलनेस के बारे में नहीं बताते हैं, ठीक है, तो एक बार पूछ लीजिए क्योंकि मेजर चीज़ है, कोई गलती ना हो। फिर इसी तरह मम्मी का भी डालना है, mother name, date of birth उनका, फिर उनकी प्लेस ऑफ बर्थ, उनकी नेशनैलिटी, उनकी सिटीजनशिप रीजन और उनका ऑक्यूपेशन क्या है। जो हाउस मेकर है उनकी मम्मी वो हाउस मेकर डालेंगे, और जो जॉब में है वो तो जॉब अपनी डिटेल दे सकती हैं। चलिए फिर इसके बाद आगे बढ़ेंगे और फिर परमानेंट एड्रेस क्या है फादर का, मदर का क्या है, फिर उनका प्रेजेंट एड्रेस क्या है और मदर का परमानेंट एड्रेस क्या है, ये भी दोनों चीज़ देना है, यानी कि दोनों के परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस देना है। फिर ये सब डिटेल फिल करने के बाद जब बढ़ेंगे आगे, फिर आगे आपसे पूछा गया कि आपके पास सिबलिंग्स हैं, यानी कि आपके भाई बहन है या नहीं, अगर हैं तो येस करिए। फिर आपको नीचे नीचे बताना भी है कि कितने सिबलिंग हैं, अगर नहीं है तो नो करिए और फिर आगे बढ़ जाइए, ठीक है। इसके बाद आ, हम चलेंगे अगले स्टेप पे, जहाँ पे फिर आपसे पूछा गया ब्रदर सिस्टर की डिटेल, ठीक है, कि उनका आ, उनके रिलेशन क्या, आपसे रिलेशन क्या है, ठीक है, उनका नाम क्या है, उनके डेट ऑफ बर्थ क्या है, ऑक्यूपेशन उनका क्या है, क्या वह मैरिड हैं, उनकी नेशनैलिटी क्या है, उनका एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है, और क्या उनका कोई मेडिकल स्टेटस है, यानी कोई मेजर इलनेस के थ्रू वो जूझ रहे हैं या नहीं जूझ रहे हैं, तो ये आपकी डिटेल इतनी बतानी है। ये कुछ डिटेल है आपके ब्रदर की, मतलब जितने आपके सिबलिंग हैं उतने के आपको डिटेल बताने होंगे। आपके एक हैं तो एक का बताना होगा, दो है तो दो का बताना होगा, जितने हैं उतना आपको बताना होगा। डिटेल सही सही भरिएगा, कोई भी मिस्टेक मत करिएगा, ठीक है। इसके बाद फिर जब हम आगे बढ़ेंगे तो उनका एड्रेस भी बताना है, उनका परमानेंट एड्रेस क्या है, कहाँ कहाँ रहना है वगैरह, जैसा फिल करते हुए आए हैं पहले से परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस, तो ये भी सही सही भरिएगा, कोई मिस्टेक इसमें मत करिएगा। फिर जब हम आगे बढ़ेंगे इसके तो फिर प्रेजेंट एड्रेस भी फिल करना है, फिर दूसरे दूसरे सिबलिंग जो है आपके, जिसमें मैंने बताया जितने सिबलिंग हैं आपको उतने का फिल करना होगा। फिर आपसे पूछा गया नेक्स्ट ऑफ किन कौन है, मतलब कि पेरेंट गार्जियन आप किसे मानते हैं, फिर उसमें उनका रिलेशन क्या है आपसे, नेम वगैरह वगैरह, जिसका जो जो डिटेल है वो आप दे सकते हैं। अगर आप पापा पे हैं तो वो, मम्मी है तो वो, या कोई और फैमिली मेम्बर है, चाचा चाची दादा वगैरह जो भी है, तो आप उनका डिटेल दे दीजिए, आपको वो डिटेल एक एक करके देनी है, ठीक है। इसके बाद आपको सब कुछ करके सेव पे क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करने के साथ ही आप बढ़ जाएंगे आगे, यानी कि आपका पूरा डिटेल फिल हो गया है और डिटेल फिल होने के बाद जैसे कि मैं आपको बताया था स्टार्टिंग में कि ड्रॉप बॉक्स के पास ही आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा E-Call Letter. देखिए नीचे जहाँ पे E-Call Letter लिखा है वहीं पे आपको E-Call Letter डाउनलोड करने का ऑप्शन भी आ जाएगा, सब कुछ डिटेल फिल करने के बाद, ठीक है। तो एक एक डिटेल फिल करिएगा, उसके बाद ही आपको डाउनलोड करने का ऑप्शन मिलेगा E-Call Letter, अदरवाइज नहीं मिल पाएगा। तो आई होप आपका डाउट क्लियर हो गया होगा कि आपको E-Call Letter कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। अगर कोई भी डाउट है तो आप फिर से कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं फिर से आपका डाउट क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा, या फिर आप कॉल कर सकते हैं nine six nine six double three double zero double three पर। जय हिंद।